Hello friends, welcome to my channel Agrawal Rasoi. अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें नोटिफिकेशंस के लिए। आज मैं आपको बताने वाली हूँ गेहूँ के आटे से पापड़ बनाना। मैंने एक कप गेहूँ का आटा लिया है, ये एकदम बारीक वाला आटा है। अगर आपका आटा मोटा है तो उसे आप छान कर एकदम बारीक कर लीजिए। इसके बाद इसमें आप डालेंगे जीरा। तो यहाँ पर एक चम्मच में जीरा डाल रही हूँ। यहाँ पर ये डाल रही हूँ प्लेन नमक, सफ़ेद नमक लिया है मैंने ये। अब इसमें डालना है आपको लाल मिर्च। मैंने थोड़ी सी मोटी डाली है कुट के लाल मिर्च। ये मैंने खाने का सोडा लिया है, चौथाई चम्मच आपको खाने का सोडा डालना है। इसके बाद आपको अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है ताकि सारा मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद आपको पानी से इसका एक डो रेडी करना है, एकदम पतला एकदम घोल बनाना है इसको। आज मैं एकदम नए तरीके से आपको पापड़ बता रही हूँ। इसमें आपको डो रेडी नहीं करना पड़ेगा, ना बेलना पड़ेगा आपको। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। इस तरीके से देखिए मैंने एकदम पतला बैटर इसका रेडी कर लेना है। गेहूं का आटा थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है रखा हुआ, तो अगर आपका बैटर गाढ़ा हो जाता है तो आप उसमें पानी और ऐड करके उसको पतला कर सकते हैं। इस तरीके से आपको एकदम पतला बैटर तैयार करना है आपको। अब मैंने यहाँ पर एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रखा है। पानी एकदम आपका उबल जाना चाहिए, ये आप चेक कर लीजिए पहले। अगर आपका पानी में उबाल आ गई है तभी आप पापड़ बनाना शुरू करें। देखिए पानी में मेरे उबाल आ चुकी है अच्छे से। तो अब मैंने यहाँ पर जो प्लेट रखी थी इसी से मैं बनाऊंगी। प्लेट आपको उसी साइज़ की ढकना है। अब इस पर लगाना है आपको तेल। एयर बाहर नहीं निकलना चाहिए, प्लेट इस साइज़ की होना चाहिए आपके एकदम। बस बस तेल लगा लिया अच्छे से आप। इसके बाद इस पर हम आप बैटर जो हमने बनाया था उसको हम चमचे की सहायता से इस तरीके से फैला देते हैं। पतला रहता है तो इजीली फैल जाता है फिर भी, लेकिन अगर आप एक सा ना आए गोलाई में तो आप इसको इस तरीके से चमचे से एक सा गोल कर सकते हैं, पर ज़्यादा ना करें, नहीं तो वो रिवर्स में वापस आ जाता है। अब इसमें आपको उसी साइज़ की एक प्लेट को अच्छे से कवर कर देना है। पाँच मिनट में आपका पापड़ अच्छे से रेडी हो जाएगा। एक बार बनना चालू हो जाते हैं तो फिर फटाफट बनने लगते हैं। तो देखिए अच्छे से पक चुका है। इस प्लेट को निकाल लेते हैं। बस अब इसी उबलते पानी में इसी साइज़ की दूसरी प्लेट रख करके फिर से वही अगेन प्रोसेस करना है, तेल लगाना है।
और पापड़ को आपको घोल को अच्छे से फैला देना है और फिर से ढक करके इसी तरह से पकाना है। पहली बार के पापड़ में टाइम लगेगा, दूसरी बार का पापड़ फटाफट फटाफट बनते जाएंगे। अब देखिए ठंडा हो चुका है। ठंडे होने पर ही आपको पापड़ को निकालना है, गर्म में नहीं निकालना है। बस चाकू हल्का सा लगा करके इस तरीके से और आपको निकाल लेना है, क्योंकि तेल लगा होता है तो आसानी से ये निकल जाते हैं। यहाँ पर मैं आपको कपड़े पे डाल रही हूँ। ये मैंने शिफॉन का कपड़ा लिया है, आप कॉटन के कपड़े पे बिल्कुल ना डालें। या तो इसको आप पॉलीथीन में डालें, प्लास्टिक शीट पर, या फिर इसको आप जो शिफॉन का कपड़ा होता है, दुपट्टा है या साड़ी है, उस पर आप इसको फैला सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से आपको एक एक करके सारे पापड़ फैला लेना है। बहुत ही बढ़िया बनते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और साल भर तक इसको आप आसानी से स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसमें मसाला चूँकि अच्छे से डला हुआ है तो आपको ऊपर से मसाला डालने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। आप इस तरीके से सारे पापड़ रेडी कर लीजिए। मैंने यहाँ पर आपको किचन के प्लेटफॉर्म पर ही बता रही हूँ क्योंकि मैं वीडियो बना रही हूँ, लेकिन आप इसको डायरेक्ट धूप में प्लेट में ले जाकर सुखा सकते हैं वहाँ पर। देखिए इस तरीके से अच्छे एक दो दिन में धूप में ही आराम से अच्छे से सूख जाते हैं। वैसे आप इसे छाँव में भी सुखा सकते हैं, लेकिन धूप में ज़्यादा अच्छे से सूख जाते हैं। सूखने के बाद थोड़े से ये सिकुड़ जाते हैं पापड़, देखिए इस तरीके से, लेकिन घबराने की बात नहीं है। अब हम उनको तल के बताते हैं आपको। ये देखिए कढ़ाई गर्म है, इसमें आपको तलने का तरीका है। आप इस तरीके से झरिए से इसको दबाते जाएं और चिमटे से इसको पकड़ के इस तरीके से पलटते जाएं। एकदम फ्लैट पापड़ रहेगा आपका और लाल भी नहीं पड़ेगा। ये देखिए बस इसको थोड़ा तिरछा कर दें ताकि सारा तेल इसका निकल जाएगा। तो कितने बढ़िया पापड़ बने हैं ये देखिए, अब हम तोड़ के बताते हैं। एकदम सॉफ्ट बने हैं पापड़। घर की चीज़ों से ही जो आसानी से आपके पास रहती है घर में, कुछ लाने की ज़रूरत नहीं है। ये सब सारी सामान आपके घर में आसानी से अवेलेबल रहता है। गर्मियों में तो धूप बहुत ही अच्छी रहती है, तो इसको आप आराम से सुखा करके साल भर तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और एक बहुत बढ़िया स्नैक का काम करता है ये। तो आप फटाफट ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। उम्मीद है आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। आप ट्राई ज़रूर करेंगे। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।